आज कुछ हलकी फुलकी बात करते हैं, बच्पन में स्नोवाइट की गाहनी सुनी है, स्नोवाइट के पिता एक राजा थे और मा की बहुत जल्दी मृत्य हो गए थी, तो स्नोवाइट के पिता ने दूसरी शादी की थी, सौतेली मा बहुत कूपसूरत थी और उसके पास एक स्नोवाइट की चादवी आईना था जिससे वह रोज सुभव पूछती बहला मुझसे खुबसूरत कोई और है और आईना रोज कहता तुम दुनिया की सबसे खुबसूरत वाइट हो एक दिन आईना बोल पड़ा स्नोवाइट तुम से साधा खुबसूरत है बहला रानी को ऐस बत्तो होता उसने जो on wi को पहाड से गिरा कर मार डालने के लिए पह needle स्नोवाइट के देखकर आइसा नहीं कर सके उन्होंने स्नोवाइट को जंगल में छोड़ा और किसी जानवर का खून लाके रानी को दिखा दिया स्नोवाइट को जंगल में बॉने मिले जो से अपने घर ले गए बॉने काम पर जाते स्नोवाइट खाना बनाती इस तरह से उनकी जिंदगी चल रही थी लेकिन इधर रानी ने जब एक दिन फिर जा कंगी में जहर था जैसे ही उसने स्नोवाइट के बालों में एक या दो बार कंगी फेरी बॉने वापस आ गए रानी भाग खड़ी हुई लेकिन जहर के असर से स्नोवाइट बेहोश हो गई बॉनो को समझ में आ गया कि कोई तो है जो स्नोवाइट की जान खेना चाता है तो स्नोवाइट के पास जा पहुँची बहुत ताजा सेब उसे दिखाया और उसे कहा इसे खाना चाहिए स्नोवाइट को किसी तरफ बहला कि उसने वो सेब खिलाया जो एक तरफ से जहरी ला था स्नोवाइट ने जैसे ही सेब खाया वो बेहोशोकर गिर पड़ी रानी तो भा बाहर रख दिया, बॉने उसे अक्सर नहारा करते और एक बार जब बॉने काम पर गये थी तो उस देश का राजकुमार महां से निकला, उसने इतनी खुबसूरत लड़की को ताबूत में लेटे देखा, तो उसने उसका ग्लास हटाया और उस लड़की के माथे पर प्यार कि पता नहीं क्या हुआ, स्नो वाइट उठकर बैठ गई, और तब राजकुमार को रामी की धूर्टताओं का पता चला, ये भी मालूम हुआ कि राजा को बंदी बना लिया है, फिर क्या था, राजकुमार ने पूरी सेना के साथ उस राजी पर चढ़ाई की, रानी का वही हुआ, जो किसी भी कुटिल व्यक्ति का होता है, ये कहानी जब दुबारा पड़ रही थी, तो मुझे एक राजा बहुत यादाया, एक ऐसा राजा जो रोज सुभा पूछता है, भला मुझ से ज्यादा लोगप्रिय कौन, भला मुझ से ज्यादा ताकतवर कौन, भला देखेंगे, हम देखेंगे, जय हिंद,